गोई लोग सारे चुनाओं तो खतम हो गए समसदारी जनता ने पूप दिखाई है मैं उनके वोटिंग एक्ट को कुश्चन नहीं कर रहा हूं उनका यह हक है और उनके करना चाहिए लेकिन कुश्चन तो बनता है और कुश्चन तब बनता जब आपको मैं जो वीडियो दिख एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, दस दिन के अंदर कॉंग्रेस पार्टी मध्यप्रदेश के हर किसान का कर्जा माफ करके दे देगी कर्ज माफी solution नहीं है, solution जादा complex होगा, solution किसानों को support करने का होगा, infrastructure बनाने का होगा, technology देने का होगा और solution, frankly, मैं बोलू, solution असान नहीं है, solution, challenging चीज है दोसों, इस वीडियो में आप लोगोंने notice किया होगा, कि आहुल गांदी ने पहले क्या कहा है, और बाद में चुनाओ जीतते ही उनी का क्या बयान था, मानना मैंने पूरी press conference नहीं सुनी, मैं सब करना हूँ, मैंने पूरी press conference नहीं सुनी, बहुत सारे लंबी सी conference का छोटा सा हिस्सा और यह भी लंबी सी conference चोटा सा है, लेकिन दोनों पॉइंट आपस में ही एक importance रखते हैं, लेकि दो बाते हैं, एक तो बहुत अच्छी है कि राहूल गांदी ने accept कर लिया, कि यह लोग यह चीज नहीं करने वाले हैं, और future में इन पे सवाल दियूशन नहीं थी, तो till now, चुनाओ जितने से पहले तक आपने भाजपा के एक एक सीम को, पीम को सबकी नाक में दम क्यों कर रखा था, कि किसान मर रहे हैं, किसानों की कोई नहीं सुन रहा है, सरकार किसकी है, यह वो क्यों नहीं माफ किया जा रहा है, यह पॉइंट और भाजपा को ध्यान देना चाहिए, अगर भाजपा ध्यान नहीं दे रहे है, तो सरकार अच्छी नहीं हो से सरकार में नहीं होना चाहिए, और अगर कर्ज माफी ही कोई solution नहीं होता, तो आप उनको question क्यों कर रहे हैं, यह भी आपको जाब देना पड़ेगा, अगर आज तरीके भी अपना रहे थे फर्टिलाइजर के जुगार में और फैक्टरियां और आरेंजमेंट सस्ता सब्सुडी सब कुछ कर रहे थे ग्रोथ आपको पता नहीं कैसी चाहिए थी कि जटके से कुछ ऐसा हो जाए कि किसान दो मुर्चा निकाल ले के हो जाए मैंनों जंडे उ और पहला दिन नहीं हुआ कि आपने कमेंट कर दिया कि यह कोई सोलीशन ही नहीं कि जनता जो वोट दे चुकी है जो किसान वोट दे है उनको इस वीडियो सबसे पहले देखनी चीए उनका समाझ में आना चीए कि मतलब मेरी वीडियो नहीं ही वो जो वीडियो में में जिसके नेता को हम लोग चुन के लाएं हैं अपने राज्य में ऐसा सीयन वो लोग तो सोच रहोंगे कि यह क्या गलती कर दी पांच साल तक किसको जहलना पड़े जिसने पहले क्लेर कर दियो खेर अब जनता इतने बेवकूफ नहीं है कि पांच साल तक ऐसे जहले कि वह जाइट से बात है सबको नजर आया क्योंकि उन लोगों एक अच्छी सरकार experience की हुई है मैं मद्यप्रदेश की बात कर रहा हूं राजसान में experience नहीं था अच्छा यह accept कर रहा है सबको पता है ग्राउन लगल पर कि राजसान में अच्छी हाला नहीं लेकिन में काम हुआ है और माद्यप्रदेश की जनता एक standard बेख चुकी है कि कम से कम इतना तो काम होना ही चाहिए और इससे उपर के लिए अपने वोड दिया तो अगर वो नहीं होगा तो जाइट से बात है यह सरकार भी कितने वाली है तो बस वीडियो में इतना ही कुछ इसके ब झाल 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 झाल